हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic। आज हम बात करेंगे कि नाइट टाइम में लोगों को सीने में जलन क्यों होती है, उसके पीछे क्या कारण है और हम उस जलन को कैसे मैनेज कर सकते हैं और कुछ डाइटरी चेंज और कुछ लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन से नाइट टाइम जो बर्निंग सेंसेशन है, जो चेस्ट पेन है, जो चेस्ट पे हैवीनेस है, जो आ, कई बार देखा जाता है कि रात में आपको जलन होती है, माउथ के अंदर खट्टा पानी आ जाता है और आपको हैवीनेस लगती है बॉडी, <clears throat> चेस्ट में टाइटनेस लगता है, कई बार थोड़ा बहुत टिंगलिंग भी होता है और कई बार हम देखते हैं कि हल्का फुल्का दर्द भी आ जाता है। तो उससे फिर नाइट में हमारी जो स्लीप है कम्प्लीटली डिस्टर्ब हो जाती है और हम अच्छी नींद नहीं ले पाते हैं, बेचैनी होती है, घबराहट होती है और कई बार देखा जाता है कि हल्का फुल्का पसीना भी हमें आता है और एक कन्फ्यूजन, एक डायलमा, एक स्ट्रेन वाला कंडीशन डेवलप होता है। और कई बार तो हम ये भी सोचते हैं कि ये दिल की बीमारी तो नहीं है, कोई अटैक तो नहीं है या फिर कोई चेस्ट में कोई दिक्कत तो नहीं हो गई है। तो इस तरीके से हमें बहुत ज़्यादा अनईजीनेस होता है, हमारी स्लीप डिस्टर्ब होती है, क्वालिटी ऑफ जो स्लीप है वो टोटली डिस्टर्ब हो जाती है। तो अब हम इसको समझने की कोशिश करते हैं। <clears throat> जो एसिड है उसका बफर होना एक बहुत नॉर्मल सी प्रक्रिया है जिसे हम ACID REFLUX कहते हैं या गर्ड या रिफ्लेक्स आप कह सकते हैं, यानी एसिड का बनना और चेस्ट की तरफ एसिड का चढ़ना यानी फ्लो करना, ये बहुत ही कॉमन सी बात है। लेकिन कुछ कंडीशन बस ये थोड़ा सा ज़्यादा होने लग जाता है और जब ज़्यादा एसिड फ्लो करता है तो चेस्ट में कंजेशन और कई बारी डिस्टर्बेंस और इरिटेशन, जलन, ये सब पैदा करता है। तो इसका क्लिनिकल कॉज जनरली ये होता है कि हम कई बारी रात को हम हैवी फूड लेते हैं, दूसरा चिकन, मटन या फिर आपका अल्कोहल या सॉफ्ट ड्रिंक, हार्ड ड्रिंक, या रात में सोने से तुरंत पहले खाने का खाना या फिर हैवी फूड का लेना। जनरली सही तरीका ये है उसको डील करने का कि नाइट में आप हरी सब्जी खाएं और चपाती खाएं, हल्का खाना लें और सोने से दो घंटे पहले आप खाना खा लें। और हैवी फूड नाइट टाइम में नहीं लेना चाहिए, वो अवॉइड करना चाहिए। अब आपका स्मोकिंग है या फिर आपका अल्कोहल है या सॉफ्ट ड्रिंक, हार्ड ड्रिंक है या फिर आपको इवनिंग में लेट इवनिंग चाय कॉफ़ी है, ये सब आपको जलन पैदा करते हैं। तो इस सबको आपको चेंज करना होगा। यदि आप दाल खाते हैं तो बेटर है कि आप आफ्टरनून में दाल खाएं, इवनिंग में आप हरी सब्जी खाएं और 10 से 20% खाना कम खाएं, क्योंकि यदि आप ओवर eating करते हैं, हैवी फूड लेते हैं तो फिर बॉडी में आ, मतलब आपके जीआई जो फंक्शनिंग है, मेटाबॉलिक और जो एनाबॉलिक कैटाबॉलिक जो एक्टिविटीज जो आप खाना खाते हैं उसके बाद जो डाइजेशन की प्रक्रिया होती है, तो उस प्रक्रिया में थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स डेवलप होता है, स्ट्रेन आता है, यानी बॉडी को ज़्यादा काम करना पड़ता है। यदि आप 10 टू 20 परसेंट कम खाना खाएंगे, दो घंटे पहले खाना खा लेंगे, तो दो घंटे में लगभग 40 परसेंट डाइजेशन संबंधित काम हो चुका होता है। उसके बाद बॉडी को बहुत ज़्यादा काम नहीं करना पड़ता। दूसरे, खाने को अच्छे से च्यू करके खाएं और heavy food in a night is completely restricted, अब वो अवॉइड करें। ये काट देना। दूसरा, जो आपके कॉम्प्लिकेशंस हैं, यदि आपको गर्ड है, आपको रिफ्लेक्स है, आपको एसिड बनता है, कॉन्स्टिपेशन संबंधित इशू है, तो उसका आप प्रॉपरली ट्रीटमेंट लें, जिसमें कि एंटासिड हो सकता है या कॉन्स्टिपेशन की कुछ मेडिसिन हो सकती है। नेचुरल फाइबर्स लें, 30 ग्राम फाइबर्स आपको चाहिए यदि आपको ACID REFLUX ज़्यादा होता है, कॉन्स्टिपेशन होता है। कॉन्स्टिपेशन के कारण भी आपको बहुत ज़्यादा गैस बनती है और बफर करती है। दूसरा, फिर कोई पैसेज में यदि आपको कोई रुकावट है, लाइक आप ओबीज़ हैं या फिर आपका फैटी लीवर है या आपको गॉल ब्लैडर स्टोन है या आपका जो वॉल्व है, जो जीआई वॉल्व है वो कई बार ढीला हो गया है या फिर आपको जो फूड पाइप है उसमें स्वेलिंग आ गई है, तो उन कंडीशंस में भी ये थोड़ा सा ज़्यादा ACID REFLUX करता है आपको और नाइट टाइम आपको बर्निंग सेंसेशन डेवलप करता है। तो नाइट टाइम में, में जो सीने में जलन होती है उसके पीछे कई बारी दूसरे रीज़न भी होते हैं, लाइक बॉडी के अंदर विटामिन बी कम्प्लेक्स की कमी, आ, पानी का कम पीना, कम फाइबर का मिलना, प्लस कम वॉकिंग करना। मींस आप एक रेस्ट्रिक्टेड लाइफ स्टाइल में रहते हैं। कई बार देखा जाता है कि लोग चेयर पे बैठ के ही खाना खाते हैं और उसके बाद चेयर पे बैठ के या लेट के ही टीवी देखते रहते हैं और वो एक दो घंटे एक एक जगह ही फिक्स रहते हैं। तो थोड़ा सा आप मूव करें, खाना खान खाते समय हल्का खाना लें, खाने को अच्छे से चबा के खाएं, खाना दो घंटे पहले खाएं सोने से पहले। और नाइट टाइम आपका जो ACID REFLUX है उससे बचने के लिए आप प्रॉपरली पानी पिएं। और दूसरा, आपका जो बिस्तर है जिस पे आप सोते हैं उसको आप लगभग एक फुट सर की तरफ से ऊंचा कर लें। यदि आपको रात को सीने में जलन होती है, आपको खट्टा पानी आता है, आपको एसिड से बर्निंग सेंसेशन होती है और आपको तकलीफ होती है स्लीपिंग में, तो आपकी स्लीप की क्वालिटी भी बेटर होगी और आपका नाइट टाइम जो ACID REFLUX है वो भी कम हो जाएगा, यानी मैनेज हो जाएगा, मिनिमाइज हो जाएगा। आप लगभग एक फुट अपने बिस्तर को हेड की तरफ से, सर की तरफ से ऊंचा कर लीजिए। तकिए से ऊंचा नहीं करना है, बिस्तर को नीचे से ऊंचा करना है, यानी कि एलिवेटेड करना इस तरीके से, तो उससे आपको ACID REFLUX कम हो जाएगा। दूसरा, आप वॉकिंग ज़रूर करें, पेट की एक्सरसाइज करें। यदि आप ओबीज़ हैं तो वेट वेट नॉर्मल करें। फैटी लीवर है तो आप फिजिकल एक्सरसाइज करें। अपने खाने से फैट एंड स्वीट्स यानी मीठा खाना और तला भुना खाना, जो रिफाइंड फैट है वो इमीडिएटली बंद कर दें। तो ये एक मैनेजमेंट रहेगा, natural management night time acid reflux का, जो आपके सीने में दर्द हो, जलन होती है और जो आपको दर्द होता है। यदि फिर भी जलन बनी रहती है तो आप अपने सिम्टम्स को डॉक्टर से डिस्कस करें और डॉक्टर से एक CONSULTATION लें। Thank you very much, thanks for watching.